Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator, and आज की इस video में हम लोग हमारा फर्स्ट टॉपिक करने वाले हैं of our second chapter of chemistry, जो कि है is matter around us pure. तो इसका आज का हमारा टॉपिक है मिक्सचर्स। Pure सब्सटेंसेस के बारे में तो हमने लास्ट लेक्चर में देख ही लिया था, जहां पर मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था इस पूरे चैप्टर का। आज के इस लेक्चर में हम मिक्सचर्स यानी कि इम्प्योर सब्सटेंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो let's start. तो सबसे पहले ना मिक्सचर्स की डेफिनेशन जाननी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Pure सब्सटेंसेस तो बिल्कुल Pure है, ठीक है, बट यहाँ पर जो इम्प्योर हैं उनमें हमारे पास दो या उससे ज़्यादा एलिमेंट्स हो सकते हैं, उससे ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं, इवन कंपाउंड्स भी हो सकते हैं, बट वो आपस में ना जुड़े नहीं होंगे केमिकली, ठीक है। जैसे अगर मैं पानी कहूँ एच टू ओ, तो मुझे एक चीज़ बताओ, ये Pure है या फिर इम्प्योर है? This is pure, क्योंकि ये पूरा एक कंपाउंड है और ये केमिकली कंबाइंड है, यहाँ पर शेयरिंग होती है इलेक्ट्रॉन्स की, तो ये केमिकली कंबाइंड है जिसकी वजह से ये एक Pure सब्सटेंस कहलाता है, ठीक है। अब एग्जाम्पल मैं एक और देती हूँ इसके लिए, मिक्सचर्स के लिए। अगर आपने क्या किया, आपने पानी लिया, उसमें चीनी ऐड कर दी, ठीक है, तो उन दोनों के बीच में कोई एज सच रिएक्शन नहीं हुई है, वो केमिकली कंबाइंड नहीं हुए हैं, वो चीनी जाके बस उसमें घुल गई है, डिसॉल्व हो गई है, तो which means वो केमिकली कंबाइंड नहीं है, है ना। तो उसको हम क्या बोलेंगे, mixture. सिर्फ अगर पानी ले रहे हो या सी ओ टू, कोई सी भी इंडिविजुअल गैस अगर आप इस तरीके से ले रहे हो, भले ही यहाँ पे दो अलग-अलग एलिमेंट्स हैं, बट ये खुद में क्या है, पूरा कंपाउंड, और यहाँ पर ये जो एलिमेंट्स हैं ये केमिकली कंबाइंड है, यहाँ पर ये केमिकली कंबाइंड नहीं होते हैं, ठीक है। कैन हैव वेरिएबल कॉम्पोजिशन, बहुत अलग-अलग कॉम्पोजिशन हो सकता है यहाँ पर, और हमारे पास होमोजेनस भी हो सकता है, ठीक है। Then shows the properties of its constituents. Obviously अगर हमने जैसे पानी ले रखा है, let's suppose we are adding sugar to it, ठीक है, तो यहाँ पर जो भी उसकी प्रॉपर्टीज होंगी ना दोनों की ही, वो शो होंगी। So this is what this line is telling us. उसके बाद हम नेक्स्ट पे आ जाते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जैसे क्रूड ऑयल है, it is a mixture of organic compounds, ठीक है, मेनली इसमें हाइड्रोकार्बन्स होते हैं बहुत सारे, तो यहाँ पर इनके बीच में कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हुई है, ठीक है, ये बस एक mixture है जिसमें बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, देन हम उनको सेपरेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। सी वाटर, सी वाटर में तो आपको पता है पानी तो है ही, इसके अलावा बहुत सारे सॉल्ट्स हैं, वेरियस सॉल्ट्स आर प्रेजेंट, जिसमें से एक सोडियम क्लोराइड भी होता है, आपको पता है। इवेपोरेशन की हेल्प से हम इसको अलग करते हैं। एक्चुअल में वहाँ बहुत सारे सॉल्ट्स हैं, वो जब एक ग्रुप टाइप का बना देते हैं ना, उसको हम रॉक सॉल्ट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बेसिकली उससे क्या निकालना है, NaCl। तो यहाँ पर से हमको क्या समझ में आया कि सी वाटर जो है वो एक mixture है। क्यों है mixture? क्योंकि उसमें बहुत सारे सॉल्ट्स हैं and they are not chemically combined together और विद वाटर, ठीक है। और एयर, एयर भी हमारे पास mixture है, यानी कि इम्प्योर सब्सटेंस है। क्यों है?
एयर में तो इतनी सारी गैसेस हैं, CO2 भी है, ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, so and so gases, but क्या वो आपस में केमिकली कंबाइंड है, केमिकल रिएक्शन होती है कुछ? नहीं ना, तो विच मीन्स वो इंडिविजुअल है, ठीक है। तो इसीलिए इसको भी हम एक mixture कहते हैं, mixture of various gases. Milk की अगर मैं बात करूं तो मिल्क में यूजुअली हम पानी भी डाल देते हैं, है ना। तो मिल्क में अगर मैंने पानी डाल दिया तो दिखेगा तो बिल्कुल वैसा ही ना, बट उसमें पानी भी एडेड है। तो बेसिकली दो अलग-अलग चीजें हैं और वो दोनों आपस में केमिकली कंबाइंड नहीं है, so this is a mixture, ठीक है। फिर चाय, चाय में तो शुगर भी डल रही है, चाय पत्ती भी डल रही है, मिल्क भी है, पानी भी है, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। तो ये हमारे पास क्या होगा, mixture होगा। अब आपने एक चीज नोटिस करी होगी, मिल्क टी, यहाँ पर ना बहुत ज्यादा यूनिफॉर्मिटी होती है, मतलब देख के आप पता नहीं लगा सकते हो कि इसमें बहुत सारी चीजें एडेड है। जैसे अगर मैं, अ, एक अलग से मैंने मिल्क ले लिया और अलग से मैंने दूसरा एक कंटेनर लिया, उसमें दूध लिया एंड उसमें पानी मिला दिया, तो हम सिर्फ देख के नहीं बता सकते हैं कि इन दोनों में एग्जैक्टली क्या डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी होती है। इवन अगर आपने दूध में पानी मिला दिया और उसके साथ साथ चीनी भी डाल दी, तो हम क्या देख के पता लगा सकते हैं कि इसमें चीनी एडेड है? नहीं। तो इन टाइप की चीज़ों को हम क्या कहते हैं कि यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी है। अभी हम देखेंगे मिक्सचर्स को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एक जहाँ पर यूनिफॉर्मिटी होगी, दूसरी जहाँ पर यूनिफॉर्मिटी नहीं होगी, ठीक है। तो आई थिंक इतना क्लियर हो गया होगा। देन सैंडी वाटर है तो वाटर में सैंड एडेड है, so obviously this is a mixture, ठीक है। बहुत सारे ऐसे हमारे पास एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। अब मैंने कहा था मिक्सचर्स को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, क्या है वो दो कैटेगरीज? तो सबसे पहले है हमारे पास होमोजेनस मिक्सचर्स, ठीक है। जो होमोजेनस मिक्सचर्स होते हैं यहाँ पर होती है यूनिफॉर्मिटी, ठीक है, क्योंकि ये यूनिफॉर्म होंगे, हम देख के बिल्कुल पता नहीं लगा सकते हैं कि इसमें एक्चुअल में ना हमारे पास दो या तीन चीजें हैं, कोई एलिमेंट्स हैं, अलग-अलग कंपाउंड्स हैं, तो हम देख के नहीं बता सकते हैं, तो विच मीन्स वहां पर यूनिफॉर्मिटी है। जहां पर यूनिफॉर्मिटी नहीं रहती है वो हेट्रोजेनस कहलाते हैं। हेट्रो का मतलब ऐसे डिफरेंट होता है और होमो का मतलब क्या होता है, सेम होता है इस वर्ड का, ठीक है। तो यहाँ पर सेम सेम दिख रहे हैं, वो यूनिफॉर्म है पूरा, यहाँ पर दिख रहा है अलग अलग दिख रहे हैं। अगर मैंने फ्रूट्स डाल दिए है ना मिल्क में या फिर किसी भी चीज़ में, लेट्स, लेट्स सपोज हमने कर्ड ले लिया, उसमें बहुत सारे फ्रूट्स मैंने ऐड कर दिए, तो मैं देख के नहीं पता लगा सकती हूँ, मतलब पता लगा सकते हैं हम ईजिली, अ, कि हमारे पास कर्ड में अलग अलग फ्रूट्स एडेड हैं। बट अगर वही सेम चीज़, ठीक है, हम किसी और चीज़ में डालेंगे, अगर मान लो आपने उसको ब्लेंड कर दिया तो मे बी हमें ना पता चले, ठीक है। तो मोटा-मोटा हमको ये समझ में आ गया कि जहां पर हमको दिख रहा है कि यूनिफॉर्मिटी है वो होमोजेनस, जहां पर मुझे अलग से दिख रहे हैं साफ-साफ कि ये दो अलग-अलग चीजें हैं वो हेट्रोजेनस mixture कहलाएगा, ठीक है। होमोजेनस को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, ट्रू सॉल्यूशंस एंड एलॉयज, ठीक है। क्या होते हैं देखेंगे। एलॉय हमारे पास दो या तीन मेटल्स से मिलके बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखो एक से ज्यादा चीज है ना, दो अलग-अलग मेटल्स हैं, तीन अलग-अलग मेटल्स हैं, तो ये हमारे पास mixture होगा। बट यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी रहती है, हम देख के नहीं पता लगा सकते। जैसे घर में स्टेनलेस स्टील के बर्तन होंगे, वो एक एलॉय है, देख के आपको पता चलता है उसमें बहुत सारी चीजें हैं, नहीं ना, तो विच मीन्स यूनिफॉर्मिटी है, hence that is an alloy. फिर हम आ जाते हैं ट्रू सॉल्यूशंस पे। सोल्यूशन का मतलब वही है कि इसमें एक सल्यूट होता है, एक सॉल्वेंट। जैसे कि सबसे बड़ी एग्जांपल हमारा चीनी और पानी का ही होता है। आपने पानी लिया, उसमें चीनी डाल दी, तो देख के हम ऑब्वियसली नहीं बता सकते हैं ना, तो ये क्या होगा, होमोजेनस होगा एंड इसको ट्रू सोल्यूशन हम बोलते हैं। जो ज़्यादा अमाउंट में होता है प्रेजेंट उसको सॉल्वेंट बोलते हैं, जो कम अमाउंट में प्रेजेंट रहता है उसको सल्यूट बोलते हैं। ये सब हम आगे अभी जितनी वीडियोस आती जाएंगी उसमें पढ़ते रहेंगे, ठीक है। हेट्रोजेनस को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, सस्पेंशंस एंड कोलॉइड्स, ठीक है। यहाँ पर जो पार्टिकल साइज है वो काफ़ी बड़ा होता है, जिसकी वजह से हमें क्लियरली दिख जाते हैं। एंड कोलॉइड भी हमारे पास एक ऐसी स्टेट होती है जहाँ पर हेट्रोजेनिटी रहती ही है, मतलब हम देख के पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर दो चीज़ें हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर देख लो, ये है हेट्रोजेनस। यहाँ पर क्लियरली मुझे दो अलग अलग सब्सटेंसेस दिख रहे हैं, बट यहाँ पर on the other hand proper uniformity है, है ना। तभी तो देखो यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है, प्रॉपरली हमारे पास सेम होना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मेरे पास क्या था, ये वाला था, ये वाला कलर है, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वो वाला, है ना। तो इस तरीके से ये हमारे पास होमोजेनस है। यहाँ पर से क्या समझ में आ रहा है, यूनिफॉर्मिटी है, और यहाँ पर से मुझे क्लियरली दिख रहा है कि यूनिफॉर्मिटी नहीं है। ये चीज़ इतना पोर्शन कवर कर रही है और ये चीज़ इतना, जबकि यहाँ पर प्रॉपर यूनिफॉर्मिटी है। अगर इतनी स्पेस इसने ली है तो इतनी इसने ली है, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं नेक्स्ट। अभी मैंने बताया था आप कर्ड भी ले सकते हो, मिल्क भी, उसमें फ्रूट्स डालोगे तो क्लियरली मुझे फ्रूट्स ऊपर से दिखेंगे, तो ये हेट्रोजेनस होगा। यहाँ पर चाय है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं देख के नहीं पता लगा सकती हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। हाँ, भले ही हमें पता रहता है कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, बट हम देख के नहीं पता लगा सकते हैं, जिसकी वजह से ये होमोजेनस कहलाएगा, ठीक है। चलिए होमोजेनस मिक्सचर्स के बारे में डिस्कस तो कर ही लिया है, तो डेफिनेशन भी देख लेते हैं। एक ऐसा mixture जिसमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होता है, ठीक है, थ्रू आउट, मतलब पूरा जो भी हमारे पास वो mixture है वो यूनिफॉर्म ही रहेगा, इसको होमोजेनस mixture कहते हैं, या फिर इसको आप सोल्यूशन भी कह सकते हो। हमने अभी देखा था कि इसको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एलॉयज और सोल्यूशन की, ठीक है। जैसे शुगर को पानी में डाल दो, सॉल्ट को डाल दो, ठीक है, हम देख के तो पता लगा नहीं पाएंगे। There is no visible boundary of separation between the constituent particles, क्योंकि वो बहुत अच्छे से घुल गया है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर नीचे कलेक्ट हो गया और ऊपर पानी है। ऐसा कब होगा, सैंडी वाटर में। देखो सैंडी वाटर अगर मैंने लिया, आपको पता है सैंड तो बिल्कुल बॉटम पर कलेक्ट हो जाएगी, ऊपर पानी होगा। तो क्या ये होमोजेनस होगा? नहीं, क्योंकि मैं क्लियरली देख सकती हूँ विजिबल बाउंड्री ऑफ सेपरेशन यहाँ पर है, जबकि होमोजेनस में विजिबल बाउंड्री ऑफ सेपरेशन नहीं होता है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है यार, आई होप क्लियर हो गया होगा। होमोजेनस मिक्सचर्स के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ पर हम कंपोनेंट्स को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं, जैसे मिल्क शेक है, स्ट्रॉबेरी शेक है, ऑरेंज का जूस हो गया, कोल्ड टोमेटो सूप है। इसमें अगर मान लो थोड़ी वेजीज मैंने डाल दिए, तब क्या होमोजेनस रहेगा? नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा?
क्योंकि उस केस में मुझे क्लियरली ये जो भी मैंने इसमें फ्रूट्स डाले हैं, वैसे टोमेटो सूप में तो फ्रूट्स नहीं डालेंगे, तो यहाँ पर जो भी वेजीज डाली हैं वो क्लियरली दिख जाएंगी, तो वो क्या बन जाएगा, हेट्रोजेनस। बट ये होमोजेनस है क्योंकि ये सिर्फ टोमेटो सूप है, ठीक है। फिर चॉकलेट, देखो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चीनी भी होती है, है ना, तो हम देख के तो पता लगा नहीं सकते हैं, तो यहाँ पर भी यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है। अगर यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स आ गए तब मैं क्लियरली देख सकती हूँ ना कि यहाँ पर तो देखो अब ड्राई फ्रूट्स भी आ गए हैं इस तरीके से, तो विच मीन्स तब वो क्या हो जाएगा, हेट्रोजेनस, ठीक है। फिर, अ, ये तो पता नहीं क्या है, ठीक है। देन वी हैव कॉफ़ी और बाकी सारी चीज़ें तो हमने देख ही ली हैं। चलो नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिर, अब क्या है, अच्छा ठीक है, तो ncert के हिसाब से अभी इस वाले टॉपिक में इतना ही था, तो हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग डिटेल में हेट्रोजेनस मिक्सचर्स को पढ़ेंगे, कोलॉइड्स भी देखेंगे क्या होते हैं, सस्पेंशन क्या होते हैं। सो स्टे ट्यून्ड, तब तक हम ये जो ncert इंटेक्स्ट क्वेश्चंस हैं उनको देख लेते हैं। What is meant by a substance? Substance क्या होता है? कोई भी प्योर सब्सटेंस जहां पर हमारा यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन तो है ही और आप उसको सेपरेट नहीं कर सकते हो फिजिकली, ठीक है। A substance is a matter which has a specific composition and specific properties, ठीक है। Specific composition है मतलब प्रॉपर उसका composition हमें पता होगा और उसकी कुछ अलग सी प्रॉपर्टीज भी होंगी, ठीक है। Every pure element और pure compound is a substance. Pure element जैसे कि सोडियम है, पोटेशियम है। कंपाउंड का मतलब जैसे पानी है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सब, ठीक है। A substance can not be separated by any physical method, अभी मैंने आप लोग को बताया। The properties composition of a pure substance is fixed. Obviously sodium अपनी कुछ specific properties दिखाएगा और वही उसकी properties रहेंगी। Same goes with the water as well, ठीक है। चलो list the points of differences between homogeneous and heterogeneous mixtures. बहुत सिंपल है, अभी मैंने क्या बताया था कि यहाँ पर यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होता है जबकि यहाँ पर यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन नहीं होता है, ठीक है। यहाँ सिर्फ एक फेज होती है बट यहाँ पर दो फेजेस होती हैं। जनरली अगर मैं कोलॉइड की बात करूँ तो एक डिस्पर्स्ड फेज होती है, ठीक है, दूसरा डिस्पर्जन मीडियम होता है, तो दो फेज हैं बेसिकली यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर मेनली एक ही फेज होती है हमारे पास। इसको हम फिजिकली सेपरेट नहीं कर सकते हैं और इसको ईजिली हम फिजिकली सेपरेट कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने चीनी घोल दी है तो फिर मैं फिजिकली क्या उसको सेपरेट कर पाऊंगी, चीनी को नहीं कर पाऊंगी, है ना। बट अगर मैंने सैंड डाली है पानी में तो वो नीचे, अ, बॉटम पे चले जाएगी जितनी भी मिट्टी है और पानी, और उसको मैं सेपरेट कर पाऊंगी। तो यहाँ पर हम फिजिकली सेपरेट कर सकते हैं, यहाँ पर फिजिकली सेपरेट हम नहीं कर सकते। होमो का मतलब सेम होता है और हेट्रो का मतलब डिफरेंट होता है, अभी मैंने बताया था। एग्जाम्पल्स भी जब भी डिफरेंस पूछे जाते हैं डेफिनेटली मेंशन किया करो, जैसे कि यहाँ पर अल्कोहल और पानी है, या फिर आप लिख सकते हो शुगर एंड पानी है। फिर यहाँ पर सोडियम क्लोराइड और सैंड, या फिर आप सैंड और वाटर भी लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, कर्ड एंड फ्रूट्स भी लिख सकते हो। तो यहाँ पर जो भी आपको याद आता है, जिस तरीके का भी एग्जाम्पल याद आता है, ज़रूर मेंशन करके आना, ठीक है। तो यार यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस थे सारे कर लिए हैं एंड जो टॉपिक है उसको हमने अच्छे से आज समझ लिया है। सो आई होप ये जो टॉपिक है आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। सो दैट इज इट, हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट video में, तब तक यार अपना ख्याल रखना and all the very best, bye bye.